जैहिन सात्यों स्वागत थे आपका Self Study Classes विस्वमिच जैन यूटूब चैनल में दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ड हो चुका है तो आज हम पढ़ने वाले बहुत ही फ़नी ट्रिक जिसमें हम पढ़ेंगे ज्यानपीट प्रोस्कार से प्रोस्कृत सारी रचनाओं को तो आज आपको पूरा वीडियो देखना है इससे पहली मैंने आपको साहित अकादमी से प्रोस्कृत रचनाओं याद करवा दी ब्यास सम्मान से प्रोस्कृत जितनी भी रचना हैं सारी याद करवा दी और आज में आपको ग्यानपीट प्रोस्कार से प्रोस्कृत रचना है प्लस साहित कार को कभी ये ग्यानपीट प्रोस्कार मिला है वो सन भी आपको याद करवाने वाली ठीक है तो पूरा वीडियो आपको देखना है और वीडियो को लाइक करके सियर अबस करना है जो भी साती अभी तक चैनल से नहीं जुड़े हैं वो सब्सकाइब कर लें और हिंडी साहित का अपना एक प्यारा सा वाट्स अफ ग्रोफ है जिसके लिए आपको 9098609291 इस नम्मर पर आ आपको जुड़ जाना है ठीक है तो स्टार करते हैं दोस्तो आज का वीडियो फटापट से आपको बताना है आपका टेस्ट भी होगा और आपको ट्रिक भी बताई जाएगी बताना है दोस्तों चिदंबरा की रचनाकार कौन है चिदंबरा दोस्तों हिंदी में आपको पत सबसे पहले मिला चिदंबरा के लिए और एक इसकी रचना है तो यह है दोस्तो सुमित्रा नंदन पंत जी की है और आनम्मर आपका बिलको सही हो जाएगा और इसे कम मिला दोस्तो तो इसे मिला 1968 में अब आपको कैसे याद रख लेना आप कई बार पढ़ चुके लेकिन भूल जाते हो लेकिन अब आपको कभी नहीं भूलने वाले आपको याद रखना है कि चिदंबरा के पंत 68 के हो गए हैं क्या करना है आपको चिदंबरा के पंत 68 के हो गए हैं तो चिदंबरा पंत जी की रचना हैं और 68 में क्या मिला इन्हें ग्यान पीट पूस्कार मिला अब आप कभी नहीं बोलोगे है ना पूछा जाएगा कि चिदंबरा के पंत 68 के हो गए है इतना याद रखना है सिर्फ आपको ठीके तो याद हुआ आपको कि नहीं हुआ क्या याद रखेंगे चिदंबरा के पंत 68 के हो गए है ठीके और बसी के रचनाकार बताना है दोस्तों और मतलब होता हिर्दय और बसी मतलब बसी मतलब हिर्दय में बसी अब बोले हिर्दय में बसी तो रात में बसी की दिन में बसी ये भी आपको बताना है हिर्दय में बसी और में बसी तो बोले स से दिनकर और और वसी रचना जो होगी वो दिनकर की होगी और इसे 1972 में दोस्तो 72 में क्या मिला ग्यान पीट परुसकर मिला ये चीज भी आपको याद रखनी है ठीक है तो अब मैं आप से कभी पूछूंगा कि और वसी के रचनाकार कौन है और इस तर और वसी दिन में बसी ये ना तो दिन में वसी तो दिनकर ये चीज आपको याद रखने है बहुत ही बड़ी या रचना है और कई बार पूछी गई है 1972 में से ग्यान पीट पुरुसकर मिला कितनी नाव में कितनी बार आप बैटे हो मतलब वो चीज क्या है अग्यात है है ना प्रस्ण ने खुद बोला कि उत्तर यहीं पर है कहीं जाने की जवरत नहीं है कितनी नाव में कितनी बार बोले अग्ये अग्ये से अग्ये आपके रचना कार हो जाएंगे कितनी नाव में कितनी बार अग्ये है ना सचिदानंद हीरानंद वासायन अग्ये इनका पू अग्ये जी को ठीक है तो अब मैं कभी भी आपसे पूछेंगा कितनी नाओ वे कितनी जान से कुछistem कितनी नाओ में कितनी बहुत पुछिए यामा की रचनाकार कौने दोस्तों यामा यामा की बड़ी रचना है या पूछी गई इसके क्या हो जाएंगी रचनाकार हो जाएंगी या मा कई बार पूची गई दोस्तों याद रख लेना है ना या और मा तो आई रहा है मा है ना तो मा से आपका महादेवी वर्मा और महादेवी वर्मा आपको पता है दोस्तों आधने कियुक की मीरा इने कहा जाता है महादेवी बर्मा को चायवाद के चार आधर स्तंबों में फिर मुख मानी जाती है महादेवी बर्मा ठीके और इन्हें दोस्तों कम मिला 1982 में 1982 और 82 बार महादेवी जी की पूजा करके आना फिर आपका एक्जाम भी निकल जाएगा के लिए घ्यान पीट पूजार मिल गया ठीक है अंगला है दोस्तों नरेस महता को घ्यान पीट पूजार कब मिला अब देखना दोस्तों चार रचनाओं को ग्यानपीट पुरुसकार मिला केबल चार रचनाओं को ठीक है हिंदी की केबल चार रचनाओं को ग्यानपीट पुरुसकार मिला और एक क्वेस्चन बनता है कि निमने मैंसे बताईए हिंदी की किस एक मात्र महिला रचनाकार को किसी रचना के लिए ग्यान प्रुषकार कब मिला दोस्तो नरेस नरेस मतलब होता है क्या राजा और आप कैसे याद रखोंगे कि नरेस को बान मार दिया नरेस को बान मार दिया तो नरेस को बान से हो जाएगा आपका बान बै बान बै है ना बोले बान मार दिया किसको नरेस को तो नरेस को बान मार दिया तो 1992 में जो पुरुसकार मिलेगा इन्हें ग्यानपीट पुरुसकार मिलेगा अब आप कभी नहीं बोला है ना नरेश को क्या मार दिया बान मार दिया तो बानवे ठीक है बानवे में इन्हें पुरुसकार मिला ग्यानपीट पुरुसकार नेक्स्ट आप से पूचा जाएगा निर्मल बर्मा को और उसकार कब मिला दोस्तो निर्मल बर्मा को बताना है और निर्मल बर्मा ठीके कैसे याद रखोगे इसको निर्मल बर्मा को मिला 99 99 में सीधा सीधा याद रख लेना निर्मल 99 के हो गए है किते के हो गए है निर्मल 99 के हो गए है है ना कैसे याद रखोग कि निर्मल 99 के हो गहाई यानी कि 1999 ठीके याद रख लेना अगर ट्रिक आप लिख रहे हो तो लिख जरूड लेना निर्मल कितने के हो गए है 99 के हो गए है तो निर्मल बर्मा को जो ज्यान पीट पुर्षकार मिला वो 99 में मिला ठीक है याद रख लिना और ना से निर्मल और ना से 99 ऐसे भी याद रख लिना ठीक है और निर्मल 99 के तो होई गए हैं कुंगर नारायन को ज्यान पीट पुर्षकार कब मिला दोस्तों कुंगर दोस्तों एक चीज बता दें कि किसी बिसेश छेतर में कुंगर को जो जी जा जी होते ना जी जा जी उने कुंगर बोला जाता है कुंगर है ना और बोले मोरे एक कुंगर नहीं कितने कुंगर है पूरे पांच कुंगर कितने कुंगर है पांच कुंगर है ब 5 पुल दे न, 5 है, ठीक है, कितने? 5 कुणर, तो 2005 आपका ग्यानपीट पौसकार, इने मिला, ए चीज भी आपको याद रखना, अंगला है स्रीलाल सोकल एबम अमरकांत को ग्यानपीट पुरुषकार कब मिला स्रीलाल सोकल सन्युक्त रूप से इने ग्यानपीट पुरुषकार मिलाता दोस्तों और यह कब मिला है ना अब आपको बता है दोस्तों कि बहुत सारी माताय होती है अपने लाल से बहुत प्यार करती है वो चाहती है कि मेरा लाल अमर हो जाए एक बार क्या हुआ एक माता ने बोला भगवान से भगवान मेरे लाल को अमर कर दो तो भगवान बोले नो नो ऐसा नहीं हो सकता क्या बोले नो लाल को अमर कर दो तो स्रीलाल शोकल अमर कर दो तो अ नो तो 9 है ना 2009 याद रखने ना स्रीलाल सोकल और अमरकांत को जो ग्यानपीट पुरुसकार मिला वो 2009 में मिला है ना नहीं हो सकता ठीक है अब आपको दोस्तों ऐसा भी बताना है जो ट्रेक आपको सबसे अच्छी लगती है वो आप कमेंट में लगकी बता देना ठीक है केदारनाच सें को ग्यानपीट पुरुसकार कम मिला केदारनाच सें चार विकल्प हैं तो जल्दी से बता देना है ना आपने देखा होगा दोस्तों बहुत सारे लोग केदारनाच जाते हैं है ना केदारनाच जी बोले यातरा पर गया है केदारनाच जी है ना तो कैसे या नात गया है तो केदार नात से हैं और 13 तो 2013, 2013 में इसे ग्यान पीट पुरुसकार मिला और ग्यान लेने तो ग्यान पीट पुरुसकार ठीक है, 13 दद्दा कहां गया है, केदार नात गया है, ग्यान लेने, ऐसे याद करेंगे, ठीक है, ट्रिक आपको लिखते जाना है, है ना, तो दद्दा उपनाम है मेतलिस्रनगपत का, राष्ट कभी मेतलिस्रनगपत का उपनाम है, इन्हày दद्दा भी कहा जाता था है ना, और तेरा में इन्हें केदाना सेंको ज्यानपीट पुरुसकार मिला ये चीज भी याद कर्चीज भी याद रखनी है हैना 17 में सोबती इतना वा से याद रखना है 17 में सोबती तो क्रश्ना सोबती को 2017 में ग्यान पीट पुरसकार मिला और दोस्तो अभी तक 10 रचनाओं म Jackie 10 साहितकारों को ग्यान पीट पुरसकार मिल चुका है हैना TWO कैसे याद रखोगे सत्रा में सोबती यानी क्रशना सोबती ठीक है अब आपको जो ग्यानपीट पुरुषकार है उनके सन भी याद हो गए होंगे किनको ग्यानपीट पुरुषकार रचनाओं को मिला वो रचनाओं भी आपको याद हो गई होंगी ठीक है इसके पहले के वीडियो ब्यास सम्मान स साहे तकादमी पुरुषकार सब कुछ मैंने याद करवा दिया है दोस्तों वो वीडियो जरूर देखें और एक बार आप वीडियो देखेंगे कभी नहीं भूलेंगे अब कभी भी आएगा कि क्रश्णा सोब्ती को ग्यानपीट पुरुषकार कम मिला तो आप सीधा बता दो होगे सर 17 में सोब्ती 17 सोब्ती हैना निर्मल 99 के हो गए हैं 13 के दारनात गया है तो केदारनात से को 2013 मैं अब आप कभी नहीं भूल पाएंगे हैना ऐसे भी आद रखना है और पारिजात के रचनाकार बताना है पारिजात पारिजात के अब यह चेलेंज प्रसन है आपका प पारि ऐसी खेलना है जिसका सिराना हो जिसका सिराना हो यह से याद भी करवाया था तो मैंने हिंट भी आपको दे दी है और यहाँ पर यह दोस्तों चार पांच चार लेखक दिये हैं इनके बारे में भी आपको बताना है नास्रिया सर्मा, मिर्दूला गर्ग, नरेश महिता, क्रशना सूब तीन की एक एक रचनाई भी आपको कमेंट में लिखनी है ठीक है और पारिजात को कब साहे तकादवी प्रुसकार मिला रचना किसकी है यह सारा आपको लिखना है सब कुछ लिखना में सारे के सारे कमेंट आपके देखता हूं ठीक है और वीडियो में सबसे एक्जामों के लिए एक फनी ट्रिक ठीक है तो दोस्तों जो भी साती WhatsApp ग्रोप से नहीं जुड़े हैं वो 9098609291 की नम्मर दिया है इसमें आपको SMS करना है MSG करना है WhatsApp पर तो आपको लिंक मिल जाएगी ठीक है और दोस्तों अपना एक Telegram ग्रोप है Telegram ग्रोप में जुड़ना है अगर आपको तो Telegram एप डाउनलोट करना उसमें सर्च कर लेना IAS Study ठीक है और जॉइन हो जाना है ठीक है तो वीडियो को लाइक करके सब्सकाइब जरू कर लेना सब्सकाइब करके बेल आइकन को दबा कर ओल पर किलिक आपको जरूर करना है आज का वीडियो कैसा लगा जै हिन